दोस्तों, हम सभी अपने फ़ोन में call recording करके ज़रूर रखते हैं। जी हाँ दोस्तों, बहुत सारे लोग जो होते हैं वो कोई ना कोई इंपॉर्टेंट कॉल अपने फ़ोन में रिकॉर्ड करते हैं या फिर रिकॉर्ड करके रखते हैं। लेकिन दोस्तों, कई बार क्या होता है कि वो call recording हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है और घर में बच्चे होते हैं या हम ही से गलती से वो call recording delete हो जाती है। तो दोस्तों, आज की वीडियो के अंदर हम आपको आपकी इसी प्रॉब्लम के सोल्यूशन के बारे में बताने वाले हैं कि दोस्तों, अगर आपके फ़ोन में कोई भी call recording delete हो गई है तो कैसे आप अपने किसी भी फ़ोन के अंदर उस डिलीट हुई call recording को दोबारा से recover कर सकते हैं, वापस ला सकते हैं। आप कोई सा भी फ़ोन यूज़ कर रहे हो दोस्तों, आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। बस अच्छे से ध्यान से एक बार इस वीडियो को एंड तक देख लीजिए। मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि ये वीडियो देखने के बाद दोस्तों आपके दो तीन मिनट बेकार नहीं जाने वाले हैं। और दोस्तों, इसके लिए आपको कोई भी एप्लीकेशन वगैरह इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं है। आपके हर फ़ोन के अंदर ये ट्रिक छिपी हुई है, दी हुई है। बस दोस्तों आपको क्या करना है, कैसे करना है, ये जानने के लिए आपको एक बार इस वीडियो को एंड तक देखना होगा। ओके, वैसे दोस्तों मैं इस टॉपिक पर पहले भी वीडियो बना चुका हूं जिस पर आप लोगों ने काफ़ी ज़्यादा प्यार दिया था, लेकिन अब दोस्तों कुछ फ़ोन में अपडेट्स आए हैं तो सेटिंग्स कुछ चेंज हो गई है, तो इसलिए मैंने सोचा एक बार फिर से आप लोगों को बता दिया जाए। तो चलिए दोस्तों, बिना आपका टाइम वेस्ट किए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि सबसे पहले आप यहाँ पर इस बटन को प्रेस करके वीडियो को कर दीजिए लाइक। उसके बाद आप यहाँ पर इस लाल बटन को प्रेस करके चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही इस Bell icon को प्रेस करके ऑल पर सेट कर दीजिए। उसके बाद दोस्तों आपको नीचे कमेंट बॉक्स में जाना, कमेंट बॉक्स में आपको एक अच्छी सी कमेंट लिख देनी है, आपको लिख देना है call recording recovery trick और सेंड कर देना है। उसके बाद दोस्तों आप लोग इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप पर शेयर जरूर करना, ताकि आपके जितने भी फ्रेंड्स हैं इस ट्रिक को अपने फ़ोन में यूज़ कर पाएँ। आप जैसे ही इतना कुछ कर लेते हैं तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। सो दोस्तों, जैसे कि मैंने वीडियो की स्टार्टिंग में बताया कि चाहे आपकी call recording गलती से डिलीट हुई हो या फिर जानबूझकर डिलीट हो गई हो, आप अपने फ़ोन के अंदर बड़ी ही आसानी से उस डिलीट हुई call recording को वापस दोबारा recover कर सकते हैं, वापस ला सकते हैं बिना किसी एप्लीकेशन के। अब दोस्तों इसके लिए आपको करना क्या होगा, तो दोस्तों इसके लिए आपके फ़ोन में ही एक ऐसी सेटिंग दी हुई होती है जिसे आपको हमेशा ऑन करके रखना है। ओके, अगर वो सेटिंग आपके फ़ोन में बंद है फिर आप call recording को recover नहीं कर पाएंगे, वापस नहीं कर पाएंगे। तो सबसे पहले आपको उस सेटिंग को अपने फ़ोन में हमेशा ऑन करके रखना है। ओके, तो वो सेटिंग कौन सी है, सबसे पहले मैं आपको सेटिंग बताऊंगा जो आपको ऑन करके रखनी है और उसके बाद कैसे आपको recover करना है ये मैं आपको बताऊंगा। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले हर एक फ़ोन के अंदर एक फोल्डर होता है फाइल मैनेजर का या फिर माई फाइल्स के नाम से। तो यहाँ पर आपको इस फोल्डर में चले आना माई फाइल से फाइल मैनेजर के नाम से, और यहाँ पर आपको आना है। अब दोस्तों आप जैसे यहाँ पर आएंगे तो ऊपर आपको थ्री डॉट दिखाई देगी, तो यहाँ पर आपको टैप करना है और सेटिंग में आ जाना है। अब दोस्तों आप जैसे सेटिंग में आएंगे तो यहाँ पर फर्स्ट नंबर पर ही आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा रिसाइकिल बिन का।
तो यहाँ पर आपको ये सेटिंग अगर आपके phone में बंद है तो इस सेटिंग को आपको हमेशा ऑन करके रखना है। ओके, अगर ये सेटिंग बंद होगी तो दोस्तों आप अपने phone से डिलीट हुई call recording recover नहीं कर पाएंगे। ओके, तो इस सेटिंग को आपको हमेशा ऑन करके रखना। अब चलिए मैं आपको recover करने का तरीका बता देता हूँ। तो दोस्तों डिलीट हुई call recording recover करने के लिए मैं यहाँ पर एक बार फिर से अपने phone की फाइल मैनेजर में आ जाता हूँ और यहाँ पर मैं ऑडियो फाइल्स में जाता हूँ। अब दोस्तों यहाँ पर आप देखते हैं मैं यहाँ पर call वाले फोल्डर में जाता हूँ तो यहाँ पर हमारे phone में कितनी सारी कॉल रिकॉर्डिंग्स हैं। अब मैं ये सभी call recording जो है आपके सामने लाइव प्रूफ जो है दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं यहाँ से डिलीट कर देता हूँ। तो यहाँ से मैंने ये सभी कॉल रिकॉर्डिंग्स जो है डिलीट कर दी। अब दोस्तों यहाँ पर आपको बैक आ जाना है और बैक आने के बाद अब recover करने के लिए आपको क्या करना है कि आपको एक बार फिर से अपने phone के फाइल मैनेजर में चले जाना है और आप जैसे नीचे जाएंगे तो यहाँ पर नीचे आपको एक फोल्डर देखने को मिल जाएगा रिसाइकिल बिन का, तो यहाँ पर आपको चले आना है। अब दोस्तों यहाँ पर आपकी जितनी भी कॉल रिकॉर्डिंग्स हैं वो सभी कॉल रिकॉर्डिंग्स आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी जो डिलीट की हुई हैं और यहाँ पर आपको इसे ऑल पर सेलेक्ट कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पर 30 दिन तक अपनी इन call recording को recover कर सकते हैं। 30 दिन तक आपकी ये सभी कॉल रिकॉर्डिंग्स यहाँ पर रहेंगी सुरक्षित। ओके, उस सेटिंग को ऑन करने की वजह से। तो यहाँ से मैं रिस्टोर इसे कर देता हूँ और अब आप देख सकते हैं मैं अपनी फाइल मैनेजर में जाता हूँ, ऑडियो पर जाता हूँ और यहाँ से मैं फिर से call पर आता हूँ। तो यहाँ पर हमारी सभी के सभी जो है call recording जो है वापस आ चुकी हैं। तो दोस्तों देखा ना, कुछ इस तरीके से आप भी अपने phone में बिना किसी एप्लीकेशन की मदद से किसी भी डिलीट हुई call recording को वापस recover कर सकते हैं। दोस्तों इस video को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना, शेयर करना और आगे भी इस video के लिए चैनल सब्सक्राइब करके Bell icon जरूर प्रेस करना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट video में किसी और टॉपिक के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए, मस्त रहिए, बेस्ट रहिए। आपका दिन शुभ हो।